2014 में arnab goswami के साथ Rahul Gandhi जी का इंटरव्यू हुआ, वो तो सभी ने देखा और आपने कहा कि उसमें आत्मविश्वास की कमी दिख रही है। उस इंटरव्यू के बाद में क्या आपको लगता है कि Rahul Gandhi की छवि में वह इंटरव्यू एक आखिरी कील थी? उसके बाद में आपके पत्रकारीय घरानों में आपके बिहाइंड द सीन क्या चर्चा रही, क्या अनुभव रहा उसके बाद?
नहीं देखिए, मैंने ये बात बताई थी और ये मेरी किताब में भी है, पहली किताब में, नरेंद्र मोदी सेंसर्ड में। <clears throat> वो इंटरव्यू जो arnab goswami ने किया, वो इंटरव्यू पहले अशोक श्रीवास्तव को कहा गया था करने के लिए, क्योंकि मुझे यहाँ पर डीडी में जो मेरे उस वक्त के बॉसेस थे उन्होंने मुझे बुलाकर कहा था कि तुमको इंटरव्यू करे करना पड़ेगा Rahul Gandhi का, तुम उसके लिए तैयारी कर लो। तो मैंने बोला ठीक है। मैं उस वक्त सरकार किसकी थी? कांग्रेस की सरकार थी। मैंने उस इंटरव्यू के लिए तैयारी करनी शुरू कर दी थी। <clears throat> तो मेरे से कहा था भाई सवाल तैयार करो, मुझे दे दो, तो मैंने सवाल तैयार करके दे दिए थे। वो इसी तरह का पूरा इंटरव्यू होगा। लेकिन जब मुझे कहा गया तो उसके बाद करीब करीब दस दिन, पंद्रह दिन, बीस दिन वक्त बीतता गया, मुझे फिर कोई जवाब नहीं मिला। मैंने एक दो बार जाके पूछा भी कि भाई इंटरव्यू का क्या हुआ, तो मुझे कहा गया कि भाई अभी कोई सूचना नहीं है। तो दरअसल जो बाद में मुझे पता चला वो ये कि Rahul Gandhi के उस वक्त तैयारी थी, Rahul Gandhi को उस वक्त लॉन्च करना था, मतलब री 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 लॉन्च, क्योंकि Rahul Gandhi लॉन्च तो <laughs> Rahul Gandhi लॉन्च बहुत बार हो चुके थे।
वो कौन सा वो कौन सा अटेम्प्ट था?
2014 की बात मैं कर रहा हूँ, जब मनमोहन सिंह ने कहा था कि अब वो प्रधानमंत्री नहीं होंगे, तब कांग्रेस ने तय किया था कि Rahul Gandhi को प्रधानमंत्री का चेहरा बनाया जाए और प्रधानमंत्री के तौर पर उनको प्रोजेक्ट किया जाए। तब कांग्रेस ने तय किया था अगर कांग्रेस की सरकार आएगी तो Rahul Gandhi प्रधानमंत्री बनेंगे। तो कांग्रेस ने सोचा था कि Rahul Gandhi के एक एक करके इंटरव्यू करवाएंगे सब लोगों से। तो उसकी शुरुआत कांग्रेस ने, जो मुझे बाद में पता चला, कांग्रेस के सोर्सेज से ही पता चला, उन्होंने तय किया था कि इन इंटरव्यू की शुरुआत दूरदर्शन से होगी। क्योंकि दूरदर्शन से इसलिए हुई क्योंकि दूरदर्शन उस वक्त सरकार कांग्रेस की थी, तो उनको लगा कि अगर कुछ भी होगा तो मैनेज कर लेंगे, अगर गलत बोल दिया Rahul Gandhi ने तो उसको रीशूट कर लेंगे, कटवा देंगे, क्योंकि दूरदर्शन पे तो उनका हक चल सकता था। तो उन्होंने तय किया था दूरदर्शन को पहले इंटरव्यू देंगे, उसके बाद एक एक करके सब चैनल्स को इंटरव्यू देंगे। लेकिन उसके बाद कांग्रेस की योजना बदल गई, मुझे नहीं पता किसका दिमाग आया। कांग्रेस में ये रीथिंकिंग हुई कि Rahul Gandhi को ग्रैंड लॉन्च किया जाए। तो ग्रैंड लॉन्च कैसे किया जाए? तो Rahul Gandhi का पहला इंटरव्यू बहुत धमाकेदार होना चाहिए। तो उन्होंने कहा धमाकेदार इंटरव्यू के लिए टीआरपी में सबसे ज़्यादा कौन है अंग्रेजी में? उन्होंने कहा arnab goswami, टाइम्स now.
तो उन्होंने कहा arnab goswami से शुरुआत करते हैं, लेकिन वो भूल गए कि arnab goswami को तो आपने चुन लिया, लेकिन क्या Rahul Gandhi arnab goswami के सवालों का जवाब देने के लिए तैयार हैं? उनके पास उनकी इतनी तैयारी है? तो Rahul Gandhi की तैयारी थी नहीं। और उसके बाद जब इंटरव्यू लिया गया तो Rahul Gandhi के इज्जत का फालूदा हो गया।
वो लाइव चला था क्या इंटरव्यू?
लाइव नहीं था, लेकिन आप arnab goswami को arnab goswami को थोड़ी कह सकते थे कि आप इसको काटो उसके काटो।
कट कट नहीं था।
आप प्राइवेट चैनल, वो arnab goswami को आप जानते हैं, वो तो, <laughs> तो arnab goswami को इंटरव्यू दिया तो उसी में आपने सबसे बड़ा ब्लंडर कर दिया। तो उसके बाद आप जो बगले झाँक रहे थे उसके
तो ये सोच किसी किसकी थी भाई arnab goswami के बारे में?
<laughs> मुझे नहीं पता, लेकिन मेरे मेरे पास जो कांग्रेस सोर्सेज से जो उस वक्त जानकारी मिली, उन्होंने कहा ये कि प्रियंका गांधी की टीम ने कहा कि भाई Rahul Gandhi को ग्रैंड लॉन्च करना चाहिए, और उसमें जो है Rahul Gandhi फंस गए। और उसके बाद उन्होंने इंटरव्यू देने, अब आप देखिए Rahul Gandhi को कैसे नेता बनाएगा उस इंटरव्यू के बाद। अब Rahul Gandhi का सोशल मीडिया टीम, उनकी अपने सात आठ लोगों की टीम चलती है, कैमरामैन ये वो। अब Rahul Gandhi को उन्होंने जो नेता बनाया सोशल मीडिया के माध्यम से बनाया, क्योंकि सोशल मीडिया में क्या है, Rahul Gandhi चल रहे हैं, अब उन्होंने ऐसे पलट के आंख देखी, वो चल रहे हैं, तो वो अब वो ऐसे दिख, अब वो ये नहीं दिखा रहे कि Rahul Gandhi का अलग अलग विषयों पर क्या मानना है, क्या चीज़ें हैं।
यहाँ वो चल ही रहे हैं।
इंटरव्यू के तौर पर नहीं वो Rahul Gandhi को वो कर रहे कि अलग अलग मीडिया में Rahul Gandhi बात करें, वो Rahul Gandhi को चला रहे हैं, Rahul Gandhi को पेच कसते हुए दिखा रहे हैं, Rahul Gandhi को जो है फावड़ा चलाते हुए, हाँ फिल्म वो, वो फिल्मी स्टाइल में।
व्लॉगिंग व्लॉगिंग कर रहे हैं।
तो जैसे एक हीरो बनाया जाता है ना, <clears throat> हीरो क्या होता है <clears throat> फिल्मों में क्या होता है, हीरो बनाया जाता है कि अक्षय कुमार आए, पचास गुंडे खड़े हैं, डिशुम मारा, अब अक्षय कुमार का हाथ ऐसे जा रहा है, डी स्मॉल स्लो मोशन में दिखा रहे हैं, उसके बाद जो है उड़ रहे हैं गुंडे, तो अक्षय कुमार हीरो बन गए। अब क्या असल में अक्षय कुमार मुक्का मारेंगे तो उड़ जाएंगे क्या? नहीं उड़ेंगे। तो अब वो हीरो बनाने के लिए फिल्मी अंदाज चल रहा है। तो उसी तरह से Rahul Gandhi को फिल्मी अंदाज में कि Rahul Gandhi चल रहे हैं, नायक हैं, जननायक हैं, किसी बच्ची से मिलकर रो रहे हैं।
एक वो जननायक वाला टर्म बड़ा।
<laughs> तो ये सारे सोशल मीडिया का गिमिक्स है। तो पर इस पर एक बात मैं मानूंगा, इस सब के बीच कांग्रेस को सोशल मीडिया का यूज और मिसयूज करना बहुत बेहतर तरीके से आ गया, ये बात आप मानेंगे। और कांग्रेस ने सोशल मीडिया का यूज और मिसयूज बहुत शानदार तरीके से किया है। पहले बीजेपी इसमें आगे थी, अब मुझे लगता है बीजेपी कांग्रेस ने बीजेपी से सीख लिया और अब बीजेपी आगे बढ़ गई है। अब मुझे लगता है बीजेपी को सीखना चाहिए कांग्रेस से।